नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मुशिन वी कंपनी आज हम आपके लिए लेके आए हैं कैसा बिजनेस आइडिया जिसे आप अपने घर से शुरू करके असानी से काफी पैसा कमा सकते हैं चोटा सा यह बिजनेस है जितना इंवेस्टमेंट आप अब शुरू कर सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं यह बिजनेस क्या है कैसे शुरू करना है और क्या इसका का इंवेस्टमेंट है चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस तरह से आप अपना खुद का नोटबुक्स का ब्रांड बना सकते हैं इस वीडियो में हम बताएंगे नोटबुक्स बनाकर उसे सेल करने को दोस्तो यह है एक बड़ा बिजनिस और मैनुफेक्चरिंग बिजनिस अधिकतर अच्छा मुनाफ़ा देता है नोटबुक्स की सबसे आदा खरीद स्कूल और कॉलिज के स्टुडेंट्स के दुआरा होती हैं इस से अलग गवर्मेंट और प्राइवेट सेक्टर के सभी आफिस में इसका प्रयोग होता है इसके अलावा सभी दुकानों पर और सभी बिजनिस में अपना हिसाब और बाकी जानकारी रखने के लिए भी नोटबुक का यूज होता है नोटबुक की मार्किट बहुत बड़ी है और अगर ऐसे में आप इसकी मैनुफेक्शरिंग का बिजनिस करते हैं तो आप इससे बहुत अच्छा बिजनिस सेटप कर सकते हैं तो आज की वीडियो में हम इसी बिजनिस की पूरी जानकारी देने जा रहे हैं की कैसे आपको नोटबुक बनाना शुरू करना है क्या मशीन चाहिए होगी कैसी और कितनी जगे चाहिए होगी कितना खरचाएगा इस काम में और कितना मुनाफ़ा आप इस काम में ले सकते हैं तो आप इस वीडियो को हम तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक भी कर दें तो दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या करना होता है इस बिजनिस में दोस्तो इस बिजनिस में आपको सबसे पहले एक जगेह कपर बन करना होता है जहां से आप इस काम को शुरू कर सकते हैं इसके बाद आपको नोटबुक बनाने के लिए मशीन खरीदनी होती है और कच्छा माल खरीदना होता है इसके बाद आप दो या तीन कारीगर लगा कर काम को शुरू कर सकते हैं माल तियार करने के बाद आप उसे होलसेल और रिटेल मार्केट में बेशते हो और मुनाफ़ा कमाते हो अब आपको बताते हैं कि इस काम में आपको कैसी और कितनी जगे चाहिए होगी दोस्तों आपको इस काम के लिए कम से कम 40 किस जगे की दुरत होगी जहां से आप माल को तियार करतकते हो और जगे किसी भी इस्तान पर हो सकती है इस काम में अच्छी लोकेशन की आपको दुरत नहीं होगी क्योंकि आप माल सिर्फ तियार कर रहे हो उसे आपको बेशना नहीं है उस इस्तान से तो इस्तान कोई भी हो सकता है अब आपको बताते हैं कि मशीन कितनी लगेंगी और मशीन कितने रुपे में आपको मिल जाएंगी तो दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं हमारे model 4 के बारे में जिसमें हमारे पास 3 मशीनों का set आता है सबसे पहले notebook stitching और folding machine दूसरे नमबर पे आता है edge square machine और तीसरे नमबर पे आता है semi automatic paper cutting machine दोस्तो इसमें जो सबसे पहली machine है notebook stitching folding machine उसका काम ये है कि आपने machine के एक side में paper और title को इकठा करके रख देना है जैसे कि आप video में देख रहे हैं तो machine ने automatically paper और title को इकठा ले जाकर center में ही pin करनी है और आगे फिर center से ही fold करके बाहर निकाल देना है इस machine में touchscreen लगा होता है और जिसमें आपने कोई भी size डालोगे कि मुझे इतने इतने centimeter पर pin चाहिए तो इसने automatically उतने centimeter पर ही pin लगा कर बाहर निकाल देना है फिर चाहे आप दो copy निकालो चाहे दो लाख copy निकालो किसी भी pin के size का फर्क नहीं आएगा यह सारा servo कर डोल्ड होता है और सारा numatic होता है जिस वरसे इसमें accuracy काफी जादा बढ़ जाती है और आपकी labor की जो सिर दर्दी है वो काफी कम हो जाती है तो दूसरे नमबर पर आती है आपकी notebook edge squaring machine edge squaring machine का काम ही होता है कि stitching folding होने के बाद जो notebook आपकी पीछे से fold होती है उसको इसने पूरे अच्छे से square कर देना होता है जिस वरसे आपकी finishing अच्छे से मिल जाती है और आपका notebook sale easily हो जाता है तो उसके बाद फिर हमारा काम आता है notebook cutting machine semi automatic इसमें हम आपका जैसे दो दो copy हमारा त्यार हो रहा है जैसे आप वीडियो में देख रहे हो इनको हमने cut करके उसको single single piece में convert कर देना है और जो side में जो waste paper है उसको भी cutting करके इसका finishing अच्छे से ले आना है जिससे हमारी notebook finally त्यार हो जाती है और हम market में बेशने के लिए ले जाते है तो फिर हमारा काम आता है notebook को shrink packing करने का इसमें हम notebook को shrink packing कर सकते हैं कि जैसे भी हमारे 5-5-6-6 notebook है उनको एक अठा रखके lamination वाला wrapping चड़ाके shrink करके रख सकते हैं जिससे हमारा storage करना काफी असान है और notebook को कभी moisture नहीं आता तो ये चार machine की आप video देख सकते हैं कैसे working होता है क्या इतना manufacturing process है और कितना असान काम है ये सारी machine आप 3-4 आदमी रखके भी operate कर सकते हैं जिनमें आपको कोई skilled labor नहीं चाहिए unskilled labor भी इसका काम कर सकता है तो चलो video देख लो झाहिए झाल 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 झाल